नमस्कार, मैं डॉक्टर अमित केसरवानी आपका हार्दिक स्वागत व अभिनंदन। स्टूडेंट, फ्रेंड्स एंड फॉलोअर्स, वो सभी लोग जो हमारे इस वीडियो को वर्तमान में देख रहे हैं, आप सभी लोगों को मैं यह बात कहना चाहूँगा कि ये एक एजुकेशनल वीडियो है जिसमें जो मैं प्रयास करता हूँ, जो बातों को कहता हूँ, वो सामाजिक यानी समाजशास्त्र में जो भी प्रश्न हैं उनसे संबंधित रहते हैं। इस प्रश्न से संबंधित बहुत सी ऐसी बातें जो विचारधारा के रूप में निकल जाती है तो उसे स्टूडेंट्स या कोई भी समाज किसी अन्यत्र रूप में न ले, क्योंकि कई लोग ऐसा विचार रख रहे हैं कि जो सर ने कहा वो थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्टरी हो रहा है। तो हमारा जो विचार है वो कॉन्ट्राडिक्टरी को नहीं, हमारा विचार है कि मैं आप लोगों को एक बेहतर प्रिपरेशन करा सकूँ और सामाजिक विचारधारा को इस प्रकार से बढ़ा सकूँ जिससे कि समाज में एक बेहतर नागरिक बन सके। इन प्रश्नों को तो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ से तो इम्पोर्टेंस दिया ही जाए, लेकिन एग्जामिनेशन के बाद भी ये आपके काम आ सके, पर आपके सामाजिक जीवन में भी इसका कोई ना कोई रोल अदा हो सके। इन सेशंस में, प्रैक्टिस में, पीजीटी एग्जामिनेशन के प्रैक्टिस में एग्जामिनेशन के होने की संभावना जल्दी है। जैसा मैंने आपको बताया था कि एग्जामिनेशन दो से ढाई महीने के अंदर हो सकता है। आयोग दुरुस्त हो गया है, आयोग में <clears throat> अब बस एक ही चीज़ रह गया है कि पुरानी परीक्षाएँ जो रुकी थी उन्हें कराया जाए और नई परीक्षाओं के सृजन दिया जाए। तो नई परीक्षाओं की वैकेंसीज आ रही हैं, तो जिन्होंने पीजीटी का फॉर्म अब तक नहीं भरा था, पीजीटी के एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ से वो फॉर्म अपना भरें। आने वाले टाइम में एक साल के अंदर मुझे ऐसा दिखता है कि दो भरी परीक्षाएँ, दो बड़ी परीक्षाएँ पीजीटी की होने वाली हैं, एक 2022 की और एक 2025 तक में, जो कि 2024 में निकलने की संभावनाएँ लगभग लगभग तय है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज जो पीजीटी के रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं उन पर चर्चा करते हैं। ये जो क्वेश्चंस हैं ये नेट जेआरएफ के पॉइंट से भी इंपॉर्टेंट हैं। नेट जेआरएफ में भी इनका बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि क्वेश्चंस नेट के हों चाहे पीजीटी के हों, जो स्ट्रैटेजी है क्वेश्चंस का वो समाजशास्त्र के अंतर्गत सिद्धांतों से रिलेटेड है। थोड़ा सा डिफरेंस जरूर हो जाता है कि यह माना जाता है कि पीजीटी की जो परीक्षाओं के क्वेश्चन है वो कॉन्सेप्ट बेसिस हैं, लेकिन हाल ही की जो पीजीटी की परीक्षाएँ हो रहे हैं वो भी काफ़ी टिपिकल होने लगी हैं। यहाँ पे कॉन्सेप्ट अच्छा होना चाहिए, बेहतर होना चाहिए, समझ अच्छा होगा तो अच्छे से रेस्ट आप दे सकते हैं। सिर्फ फैक्ट से काम नहीं बनेगा, थोड़ा कॉन्सेप्ट को भी लेके चलना होगा। तो चलिए कुछ क्वेश्चंस का डिस्कशन करते हैं। तो स्टार्ट कर रहे हैं। मैंने इससे संबंधित कुछ क्वेश्चंस को पहले प्रैक्टिस कराया था और उसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए आज क्वेश्चन नंबर सिक्स से शुरुआत करूँगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ग्लोबलाइजेशन का समाज पर क्या प्रभाव है? What is the impact of globalization on society? Globalization के विषय में पुनः बता दूँ, एकीकरण, वैश्विक, वैश्वीकरण, ग्लोबलाइजेशन की हिंदी क्या है? वैश्वीकरण। अब एक लाइन में अगर आपसे कभी पूछा जाए कि ग्लोबलाइजेशन का तात्पर्य क्या है, तो आप बोलेंगे विश्व का एकीकरण हो जाना, विभिन्न आधारों को विश्व पर विश्व का एकीकरण हो जाना, वैचारिकी में एक हो जाना, विचारों में एक हो जाना, वैचारिकी आधार पर, सांस्कृतिक आधार पर, विभिन्न आधारों पर एक हो जाना। अब ऐसा महसूस होने लगे कि विश्व के सभी लोग अपने हैं और हम हमारे दर्द को विश्व के लोग महसूस करें और हम विश्व को अपना घर जैसा महसूस करें, अपने लोगों जैसा, अपना परिवार के समुदाय जैसा महसूस करें, तो एक प्रकार से देखा जाए तो वासुदेव कुटुंबकम की भावना वैश्वीकरण में दिखाई देने लगती है कि विश्व मेरा घर है और जैसे मुझे मेरे परिवारजनों के प्रति जब कोई कष्ट आता है तो पीड़ा महसूस होती है, वैसे ही यहाँ पर भी पीड़ा महसूस हो जब मुझे कोई प्रॉब्लम हो तो विश्व के समझ के लिए। अब इसमें विचारों में एक हो जाना, संस्कृतियों में एक हो जाना, लोगों का एक साथ हिलमिल जाना और सबका एक दूसरे से क्लोजनेस होना, तो एक प्रकार से विश्व एक हो जाए, ये वैश्वीकरण है। इसका समाज पर कैसा प्रभाव पड़ेगा? इसका सकारात्मक प्रभाव भी है और थोड़ा बहुत नकारात्मक प्रभाव भी है। सकारात्मक प्रभाव तो ये है कि हमारी संस्कृतियां और हमारे आर्थिक संबंध मजबूत होंगे। जब संस्कृतियों का आदान प्रदान होगा तो हम अपने सांस्कृतिक दृष्टिकोण को आगे बढ़ाएंगे, हमारी संस्कृतियां प्रचारित होंगी, अन्य देशों में ले जाएंगी और उसका भी उसको सम्मान दिया जाएगा। आर्थिक संबंध मजबूत होगा, आर्थिक रूप से हम मजबूत होंगे जब हमारे वस्तु अन्य देशों में बिकेंगे, अन्य देश की वस्तु हमारे आएंगी, तो ऑब्वियसली आर्थिक तंत्र मजबूत होगा, सभी का लाभ होगा। नकारात्मक प्रभाव में थोड़े बहुत नकारात्मक प्रभाव हैं कि इस पर हो सकता है कि कुछ संस्कृतियां ज्यादा प्रभावी हो जाएं और हमारी संस्कृतियां कुछ उससे नकारात्मक प्रभाव में आ जाए और हम अपनी संस्कृतियों को पिछाड़ दें, यानी उनसे पिछड़न हो जाए। तो कहीं ना कहीं सांस्कृतिक और आर्थिक अंतर संबंध में जो है एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग या पॉजिटिव या नेगेटिव की बनेगी। अब यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं, स्थानीय परंपराओं का उन्नयन होना, तो लोकल ट्रेडिशंस का नहीं बढ़ना बल्कि हमारा वैश्वीकरण होना, विश्व की परंपराओं का एक होना, तो ये इसका आंसर नहीं होगा। राष्ट्रीय सीमाओं का महत्व नहीं, अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर हमें सीमा बाधाएं खत्म हो जाए और हम सबको एक जैसे साथ जोड़ने लगे, एक परिवार एक सीमा एक परिवार जैसा महसूस करें, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन यहाँ पे स्पष्ट है, सांस्कृतिक और आर्थिक अंतर संबंध, कल्चरल और इकोनॉमिकल इंडिपेंडेंस। मैंने भी आपको बताया कि कल्चरल पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, और इकोनॉमिकल इंटरडिपेंडेंस बढ़ जाएगी, अर्थव्यवस्था मजबूत भी होगा, हमारे आर्थिक तंत्र दूसरे अर्थव्यवस्था के साथ तालमेल खाएगी, इससे आर्थिक तंत्र मजबूत भी होगा और हमारे सांस्कृतिक प्रसार भी होंगे। तो दोनों चीजें यहाँ पर दिखते हुए दिखे, जनसंख्या नियंत्रण ये बेहतर विकल्प नहीं है, तो सही आंसर जो है वो सी होगा।
सांस्कृतिक और आर्थिक अंतर संबंध। देखिए कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो पेट हैं, पेट मतलब आना है आना है। जैसे मैं आपको यहाँ पर एक कुछ इंपॉर्टेंट बातें बता दूं, जैसे एंथनी गिडेंस का आपको याद कर लेना चाहिए संरचनाकरण का सिद्धांत, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। एंथनी गिडेंस का ही जगरनॉट का सिद्धांत है जिसमें उन्होंने आधुनिकता को रिस्क सोसाइटी कहा, इससे क्वेश्चन आएगा। पेरे बोर्दियो का हैबिटस का सिद्धांत, कैपिटल, कल्चरल कैपिटल का सिद्धांत, ये इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ डेरिडा का विखंडनवाद का सिद्धांत, ये इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अल्फ्रेड शुट्ज का फेनोमेनोलॉजिकल सिद्धांत, ये इंपॉर्टेंट है। दुर्खूम, दुर्खीम के सोशल फैक्ट्स का सिद्धांत, यहाँ ये इंपॉर्टेंट है। दुर्खीम तो पार्सन्स और इन सबके तो सारे सिद्धांत इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न थिंकर की बात करें तो ये कुछ आठ दस मॉडर्न थिंकर्स हैं जिनके फैक्ट्स जरूर याद होने चाहिए। तो यहाँ पर अच्छे से इनको समझ के जाइएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन से फैक्ट नहीं, अब कॉन्सेप्ट पे भी बेस होकर आए और आपकी तैयारी अच्छी रहे। इंटरव्यू भी देना है आपको तो इंटरव्यू में भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो मजबूत तैयारी रहेगी तो बेहतर रिजल्ट आएगा, नहीं तो फिर आप चोट खा जाएंगे। ठीक है, आइए आगे क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन पे। नमस्कार, जो भी लोग उपस्थित हैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो भी वीडियो देख रहे हैं। अपेक्षा है कि हमारी बातों से आपके ऊपर, आपके ज्ञान पर वृद्धि हो और आपके जीवन में हमारी बातें सक-, बातें सकारात्मक सोच को विकसित कर सके, एक पॉजिटिव एनोड डेवलप हो सके। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नारीवादी समाजशास्त्र से रिलेटेड है। नारीवादी समाजशास्त्र, फेमिनिस्ट सोशलॉजी। अब जब नारीवादी समाजशास्त्र की बात आती है तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ऐसी थॉट जो कि जेंडर डेवलपमेंट की ओर बढ़े, नारी यानी फेमिनी या, यानी कि वुमेन्स के डेवलपमेंट की बात रखे। अब वुमेन की डेवलपमेंट केवल वुमेन्स कर सकती हैं, यह संकीर्ण विचारधारा है। यहाँ पर संपूर्ण समाज, वुमेन के साथ साथ पुरुष दोनों का ही महत्व है। दोनों ही समाज में महिला डेवलपमेंट, महिलाओं के विकास के लिए योग दे सकते हैं। जैसे पुरुष परिवार में जिस प्रकार से अपने घर के सदस्यों में, चाहे वो महिला सदस्य हों चाहे पुरुष सदस्य हो, सबके लिए बराबर सोचते हैं। आप एक पिता के रूप में अपने संतान के लिए, अपनी बेटी के लिए विकास की बात सोचते हैं, उसी तरह से अपनी पत्नी के डेवलपमेंट के लिए भी सोचते हैं। बहुत से लोग अपनी पत्नियों को शिक्षा दीक्षा कराने के लिए बाहर भेजते हैं, ये नहीं सोचते कि वो आगे बढ़ जाएंगे तो वो कमज़ोर हो जाएंगे। बहुत से लोग जो है <clears throat> अपने परिवार की अन्य वर्ग में महिलाएं जैसे कि बहनें हैं उनके लिए कर रहे हैं। तो ये सब कुछ पुरुष द्वारा महिलाओं के विकास का व्यापक सोच है। तो जब हम फेमिनिस्ट की बात करते हैं तो फेमिनिस्ट में केवल फेमिना यानी केवल वुमेन्स ही डेवलपमेंट करेंगे, यह एक संकीर्ण विचारधारा है। दोनों पक्ष इसमें महत्वपूर्ण अदा करते हैं। तो नारीवादी समाजशास्त्र में लैंगिक असमानता के कौन से मुख्य पहलू होते हैं?
तो कौन से मुख्य पहलू होते हैं जो लैंगिक असमानता के लिए जिम्मेदार हैं? आर्थिक असमानता और राजनीतिक अधिकार, आर्थिक असमानता और राजनीतिक अधिकार, तो economic inequality and political rights. तो एक चीज ये हो गया, इकोनॉमी के रूप में इनइक्वलिटी दिया जाए और पॉलिटिकल राइट्स और राजनीतिक रूप से एक अधिकार दिया जाए। तो यहाँ पर लैंगिक असमानता में यह बात है, क्योंकि अभी ये देखा जाता है कि परिवार में जो है आर्थिक रूप से संचालक, संचालन की बात किया जाए तो पुरुष रूप से पुरुष प्रधान समाज है हमारा, और विश्व के बहुत से देशों में पुरुषों के ही वर्चस्व है, उनके द्वारा संचालित हो रहा है, उनके द्वारा ही परिवार का लालन पालन पोषण किया जा रहा है। अच्छी बात है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि महिलाओं को आर्थिक रूप से सबल होने से रोका जा सके, क्योंकि पुरुषों के साथ महिलाओं का भी सबल होना जरूरी है। अगर अकेले एक व्यक्ति समाज का डेवलपमेंट कर सकता या केवल एक वर्ग का विकास करने से समाज का विकास हो जाएगा तो ये एक संकीर्ण विचारधारा है। अगर समाज के सभी वर्ग, पुरुष और महिला दोनों वर्ग मजबूत होंगे तो परिवार और समाज दोनों का विकास होगा। तो आर्थिक असमानता को दूर करना और राजनीतिक अधिकार, राजनीतिक अधिकार मतलब राजनीतिक रूप में उन्हें सत्ता का अधिकार दिया जाए, उनके लिए आरक्षण की व्यवस्था किया जाए जिससे वो जल्द से जल्द इक्वलिटी में आ सकें, और यह सारी चीजों के रूप में देखा जाए तो ये लैंगिक असमानता का मुख्य पहलू है और इसको सही आंसर के रूप में चयन किया जा सकता है। अन्य विकल्पों को भी अध्ययन करते हैं। सांस्कृतिक मान्यताएं और धार्मिक आस्थाएं। अब यहाँ पर संस्कृति की मान्यताएं और धार्मिक आस्थाएं लैंगिक असमानता के लिए बहुत कमजोर पक्ष है। शैक्षिक उपलब्धियां और स्वास्थ्य सेवाएं, तो शिक्षा की उपलब्धियां तक तो ठीक था, लेकिन स्वास्थ्य सेवाओं में लैंगिक असमानता, ये आर्थिक असमानता और राजनीतिक अधिकार के दृष्टिकोण से देखा तो ज्यादा मजबूत नहीं दिखता है। कार्यस्थल पे भेदभाव और घरेलू हिंसा, ये लैंगिक असमानता के मुख्य पहलू। अब यहाँ पे देखा जाए असमानता के मुख्य पहलू में तो ए भी आ रहा है, डी भी आ रहा है और सी भी कुछ अंश तक में आ रहा है। जब ऐसा हो कि आपको चारों अंश लगभग लगभग बराबर दिखाई दे रहा है तो आप ये करिए कि उसमें जो सबसे ज्यादा तार्किक अंश हो उसको स्वीकार कर लीजिए। तो तार्किक अंश के रूप में हम देखें तो आर्थिक असमानता में शैक्षणिक स्वास्थ्य सेवाएं, कार्यस्थल पे भेदभाव, ये सबको समाहित समाहित हो जाता है। जबकि राजनीतिक अधिकार के अंतर्गत देखें तो ये और व्यापक हो जाता है। तो इन तीनों में अगर चयन करने की बात आएगी तो आप एक को चयन कर लीजिए, ज्यादा मजबूत तर्क दिखाई देता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। <clears throat> अगला क्वेश्चन सांस्कृतिक आदान प्रदान से है, कल्चरल डिफ्यूजन से है। <clears throat> ने कल्चरल डिफ्यूजन से समाज में कौन से परिवर्तन आते हैं? कल्चरल डिफ्यूजन का मतलब क्या होता है कि संस्कृति का आपस में एक दूसरे का आसपास आना।
तो जब संस्कृति आपस में एक दूसरे के क्लोज आती है, कैसे आती है? दो अलग अलग संस्कृतियों के लोग एक साथ जुड़ते हैं, एक साथ साथ रहना शुरू कर देते हैं। जैसे भारत में हिंदू था और मुस्लिम आक्रामकों ने भारत पर अटैक करा और यहीं आके रस बस गए और यहाँ पर भारत में दोनों संस्कृतियों का मिलन शुरू हो गया। तो ये सांस्कृतिक आदान प्रदान, कल्चरल डिफ्यूजन हो गया। इसी के साथ साथ देखें तो ब्रिटिशर्स का भारत में आना, उनकी भी संस्कृति को हमने अपना लिया, क्योंकि उनकी संस्कृति भी बहुत कुछ थी। जैसे पहनावे को देख लें, वेस्टर्न पहनावा, वैसे ही हम अगर बोली को देख लें, इंग्लिश को बोलना, तो ये सब कुछ हमारी सांस्कृतिक आदान प्रदान का अंग है। इसे हम सांस्कृतिक आदान प्रदान में रख सकते हैं। समाज में कौन कौन से परिवर्तन लाए, तो सामाजिक इस, इस आदान प्रदान से समाज में कैसे कैसे बदलाव आए, इन पर बात किया जाएगा। तो अगला पहला ऑप्शन है भाषाई एकरूपता का आना। तो भाषाई एकरूपता यानी भाषा के मामले में देखा जाए तो एक भाषा हो गई तो लिंग्विस्टिक यूनिफॉर्मिटी तो नहीं आएगी ना सांस्कृतिक आदान प्रदान में, बहुत सी भाषा रहेंगी तो ये कैसे आ सकता है, ये नहीं होगा। सांस्कृतिक विविधता ये हो सकता है। सांस्कृतिक विविधता का तात्पर्य हो जाएगा कि विभिन्न संस्कृतियों का होना, जैसे भारत एक बहुलवादी संस्कृतियों का देश है, इसका सही आंसर भी है सांस्कृतिक विविधता। राजनीतिक स्थिरता तो नहीं आएगी क्योंकि संस्कृति के आदान प्रदान से राजनीतिक अस्थिरता आएगी, क्योंकि हर संस्कृति अपना वर्चस्व लेना चाहिए, बनाना चाहिए, इसलिए ये नहीं होगा। आर्थिक स्थिरता, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, अर्थव्यवस्था की मजबूती आएगी, ये कहना कमजोर पक्ष है, क्योंकि जब संस्कृतियों का आदान प्रदान होगा तो कमजोरी भी आ सकती है, मजबूती भी आ सकती है, स्थिरता भी, अस्थिरता दोनों आ सकता है। सबसे मजबूत पक्ष देखें तो सांस्कृतिक विविधता इसका सबसे सही तार्किक आंसर है। देखिए, चाहे नेट का एग्जामिनेशन हो, चाहे पीजीटी की परीक्षा हो, हर परीक्षा में जो है इस प्रकार के प्रश्न रहते हैं, हर परीक्षा में इस प्रकार के प्रश्न रहते हैं जिसमें क्वेश्चन के ऑप्शंस थोड़े से द्वंद्ववादी रहेंगे। जैसे ए बी सी डी, यहाँ आप देखें तो ये तो कट गया था, साफ साफ कट गया, तो भाषाई एकरूपता तो यहाँ पे नहीं हो सकता, ये बात साफ कट गया। राजनीतिक स्थिरता की बात करें तो पॉलिटिकल स्थिरता ये भी कट गया, लेकिन आर्थिक स्थिरता और सांस्कृतिक विविधता में थोड़ा बहुत समानता आपको मिलेगा, लेकिन चूंकि संस्कृति में अर्थव्यवस्था स्थिरता ना होकर विविधता होता तो ये भी कट जाएगा। खैर इसमें क्वेश्चन में तो क्लैरिटी है ही, सांस्कृतिक विविधता दिख रही है, लेकिन कुछ कभी ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं जिसमें आपको दो से एक से अधिक ऑप्शन सही होते दिख रहे होंगे। तो मैं आपको एक चीज बताना चाह रहा हूं, जो कहने का मतलब है कि अगर एक से अधिक ऑप्शन सही हो रहे हैं तो आप जो सबसे ज्यादा तार्किक आंसर हो उसको लेने का प्रयास करिए। तो ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तार्किक आंसर भी होगा सांस्कृतिक विविधता। अगला है क्वेश्चन नंबर नाइन, समाजशास्त्र में संस्थागत नक्सलवाद, इंस्टीट्यूशनल रेसिज्म रेसिज्म का तात्पर्य क्या होता है? रेस, प्रजाति का आधार, प्रजाति का तात्पर्य होता है शारीरिक बनावट से, शरीर की बनावट के आधार पर लोगों में भेदभाव करना, इसे रेसिज्म कहा जाता है। तो शारीरिक बनावट के आधार पर रेसिज्म, यानी जैसे अमेरिका में काले गोरे प्रजातिक आधार पर एक दूसरे से विभेद है। भारत जैसे देशों में तो प्रजातिक आधार का विभेद ना के बराबर है, यहाँ जातिगत आधार है, जाति यानी जन्म से आधारित है और जन्म के आधार पर जो धार्मिक सिद्धांत है उस पर चल रहे हैं। लेकिन अमेरिका जैसे देशों में, यूरोप जैसे देशों में, अफ्रीका जैसे देशों में, इन देशों में प्रजातिक आधार पे यानी शरीर के बनावट के आधार और वह उनके उद्भव के आधार पर उनमें भेद देखा जाता है, तो उसे प्रजातिक रेशनिज्म कहा जाएगा। और संस्था में जो नस्ल को लेकर के, रेस को लेकर के किसी प्रकार का वाद विवाद या संघर्ष हो रहा है उसकी बात है। समाजशास्त्र में संस्थागत नस्लवाद, इंस्टीट्यूशनल रेसिज्म क्या है और इसके प्रभाव क्या है? What is the institutional racism sociology and what are its effects, इसके प्रभाव क्या है? तो व्यक्तियों के बीच जातीय भेदभाव, तो क्या व्यक्तियों के बीच में जातिगत भेदभाव बढ़ रहा है इसके प्रभाव के रूप में देखा जाए। <coughs> इसके बाद <coughs> शिक्षा और रोजगार में असमानता का आना, समाजशास्त्र में संस्थागत नस्लवाद में अगर आएगा तो जातिगत विभाजन, जातिगत तो नहीं होगा क्योंकि जाति और रेस में अंतर है, प्रजातिक शारीरिक बनावट के आधार पर होगा, जातिगत जन्म के आधार पर होगा, तो ये तो होगा नहीं। बी हो सकता है कि शिक्षा और रोजगार में असमानता आएगी। सी है धार्मिक असहमति, रिलीजियस डिसेंट, धर्म के आधार पर आ, कहा जाए असंतोष, असहमति का जो आधार पर असंतोष है। देखिए धर्म का रेस से सीधा संबंध नहीं है, रेस को तो प्रजाति यानी शरीर बनावट ब, ब, शरीर की जो बनावट है वो भौगोलिक स्थितियों के अनुसार बदल सकती है। कोई नाटा है, कोई काला है, कोई लंबा है, कोई बुरे बाल वाला है, इस प्रकार से शरीर की बनावट का आधार हो सकता है। तो यहाँ पर ये कहा जाए तो जो धार्मिक डिसेंट है ये नहीं होगा। डी क्या है? सांस्कृतिक परंपराओं का संरक्षण, प्रिजर्वेशन ऑफ कल्चरल ट्रेडिशन। अब सांस्कृतिक परंपराओं का संरक्षण कैसे होगा? ये तो सुरक्षण ना होकर विसंरक्षण की बात हो गई, तो डी गलत है, स्पष्ट है आंसर यहाँ पर बी है। तो जो आंसर है वो यहाँ पर बी होगा आपका नाइन का बी। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आज का ये लास्ट क्वेश्चन। तो विकास का समाजशास्त्र, डेवलपमेंट सोशलॉजी का वह क्या महत्व है और किस प्रकार से ध्यान केंद्रित करता है?
डेवलपमेंट सोशलॉजी, यानी समाजशास्त्र का विकास होने की बात है। अच्छा, विकास का समाजशास्त्र का एक मतलब आपको समझा देता हूं। विकास का समाजशास्त्र का तात्पर्य होता है कि समाजशास्त्र में अन्य ज्ञानों से, अन्य तत्वों से लाकर के ज्ञान को जोड़ा जाए जिससे समाजशास्त्र का विकास हो। समाजशास्त्र में परंपरा कई एक विकासात्मक प्रवृत्तियों को लाया जाए, रूढ़िबद्ध धारणाओं को दूर किया जाए, परंपराओं को से समाज को विमुक्त किया जाए, आधुनिकता के पहलुओं को अपनाया जाए, संस्कृतियों में जो वर्तमान हमारी संस्कृति, जो लाभदायक संस्कृतियां उसको पनपाया जाए और हो सके तो आधुनिक मनस्थिति और वैज्ञानिक वाद की ओर चला जाए। तो इसे हम विकास का समाजशास्त्र कहेंगे। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि विकास का समाजशास्त्र क्या है। और अब इसका है कि विकास का समाजशास्त्र किस बात पर फोकस करता है, तो पारंपरिक समाजों का अध्ययन करता है, स्टडी ऑफ ट्रेडिशनल सोसाइटीज नहीं, परंपरा का नहीं बल्कि आधुनिकता की बात करता है, तो ये नहीं होगा। विकासशील देशों की सामाजिक और आर्थिक प्रगति, हाँ ये बात एकदम सॉलिड हो गया। जो विकासशील देश है उनके सामाजिक आर्थिक स्थिति को मजबूत करता है। जी हाँ, सही आंसर दे रहे हैं, बी सही आंसर है। विकासशील देशों के सामाजिक आर्थिक प्रगति, ऐतिहासिक समाजशास्त्र, हिस्टोरिकल सोशलॉजी, इसका कोई रिलेशन नहीं है, और शहरी समाजशास्त्र का भी यहाँ पे कोई कोऑर्डिनेशन नहीं बन रहा है। जरूरी कि हर तर्क का विश्लेषण किया जाए, तर्क थोड़े से कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि चेंजेस भी मांगते हैं, तो यहाँ पर जो सही तर्क निकल रहा है वो भी निकल रहा है, विकासशील देशों की सामाजिक आर्थिक प्रगति का होना। तो विकासशील देशों का सामाजिक आर्थिक प्रगति सही आंसर यहाँ पर होगा बी, विकासशील देशों का सामाजिक आर्थिक परिस्थिति। ठीक है, तो विकास का समाजशास्त्र मैंने अभी आपको बताया कि इस प्रकार से समाज का विकास करना, समाज का डेवलपमेंट करना, समाजशास्त्र में आधुनिक विचारों को समन्वय लाना, आधुनिक तत्वों को रखना, परंपराओं से रूढ़िबद्धता से बाहर आना, आर्थिक प्रगति की ओर जानना, यानी परंपरा से हटें, धर्म से थोड़ा सा हट करके हम विकास की बात सोचें और हमारा विकास कैपिटलिज्म की ओर हो। तो एक प्रकार से देखें तो मैक्स वेबर का स्पिरिट ऑफ कैपिटलिज्म यहाँ पर प्रभावी होते हुए दिख रहा है। तो स्पष्ट है, आंसर बी होगा। तो आज ये मैंने आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस और कराए जो कि में पीजीटी की परीक्षा के पॉइंट ऑफ से बहुत इंपॉर्टेंट थे इस सेशन में। अब पीजीटी की एग्जामिनेशन को ध्यान में रखते हुए और भी मजबूत प्रश्नों को जल्दी मैं लेकर आऊंगा। कई और प्रश्न जो पीजीटी से कोरिलेटेड हैं वो जल्दी सत्र में शुरू होंगे। एक लंबा सेशन भी रखा जाएगा जिसमें पीजीटी में अच्छे से प्रयास हो सके, अच्छा सा विकास हो सके, अच्छे से बातों को गहराई से जाना सके। मेरा जो उद्देश्य होता है वो क्लास में सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन को ना कराकर ज्यादा से ज्यादा वैचारिकी को विकास करना, जिससे कि जो ज्ञान के तत्व हैं, जो नॉलेज के फैक्ट्स हैं, वो आपको ज्यादा से ज्यादा मिल सके, जिससे कि आप एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन को बेहतर रूप से समझ जाएं और उन चार ऑप्शन में से किसी ऑप्शन से कोई नया क्वेश्चन आए तो आप बहुत जल्दी उसको सरलता से सॉल्व कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे ढेर सारे और क्वेश्चंस के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।